हलो एवरीवन वेलकम तो और चैनल एंपीबूर्ड इंग्रिश मीडियम हम हमारी इंपॉर्टन कोशन की सीरीज में आगे बढ़ रहे हैं और आज की इस वीडियो से हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं चैमेस्ट्री के इंपॉर्टन कोशन फिजिक्स के दो चैप्टर के इंपॉर्टन कोशन हमने आप लोगों नहीं देखे तो आपको नीचे एक प्लेलिस्ट की लिंक मिल रहे होगी आप वहाँ पे जा करके दोनों वीडियो को देख सकते हैं इस वाले वीडियो में हम लोग चैमेस्ट्री का चैप्टर नमबर वन जो की है सॉलूशन इसके इंपॉर्टन कोशन को डिसकस करने वाले तो आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँगा कि अपना पैन और पेपर लेकर के बैट जाईए वो सारे इंपॉर्टन कोशन जो मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ इनको नोट डाउन कीजिए और इनको धरूर से प्रैक्टिस कीजिएगा देखो गाइस मैं आप लोगों को बहुत अच्छा अच्छा कंटेंट प्रोवाइड कर सकता हूँ इवन मैं आप लोगों की ऑनलाइन क्लासेज भी ले सकता हूँ बस अगर आप लोगों का रिस्पॉंस अच्छा रहा तो आप मुझे जितना अच्छा रिस्पॉंस देंगे जितना मेरे वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर करेंगे मैं उतना ही अच्छा और important content आप लोगों के लिए लेकर क्या हूँगा ये मेरी तरफ से promise है बट आप लोगों को मुझे support बहुत ज़्यादा ज़रूर है तो जितना आप मुझे support करूँगे उतना ही मैं आप लोगों के लिए helpful चीज़े लेकर क्या हूँगा तो objective में आप लोगों के exam के time करवाता हूँ अगर आप channel पर नहीं हो तो आपको बता दो exam के पहले मैं आप लोगों को सारे objective प्रिपेर करवा दूगा तो हम आते हैं दो number के important question पर सबसे पहला question आता है state henry's law दूसरा आता है write the difference between ideal and non-ideal solution ठीक है बहुत important question बनता है इसको star mark कर लेजीगा बार-बार MP board में पुछा गया तिसरा question define the following mole fraction ये पिछले ही साल पूछा गया दोजार तेइस का question है मैंने important करवाया था बच्चों को और paper में आया भी है फिपता आता है write a short note on PPM, osmotic pressure and solution तो ये थे आप लोगों के दो number के important question जो मेरे according आप लोगों को paper में पूछे जा सकते है अब हम लोग आगे बढ़ते है और आगे discuss करते है ती number के questions को ती number के questions आप स्क्रीन पे देख रहे होगे तो इनको अच्छे से note down कर लो और ये PDF आपको चाहिए तो मेरे telegram channel आप लोगों को link मिले के description में वहाँ पे जा करके telegram channel को subscribe करो और join कर लो आपको भी PDF वहाँ पे available मिल जाएगी ठीक ती number के question में पहला जो आ सकता है हो है find the molarity of water यहाँ पे h2o भी लिखा आ सकता है तो confuse नहीं होना है अपना थोड़ा सा बुद्धी दिमाग का इस्तमाल जरूर करें ठीक है दूसरा question आता है यहाँ पे अपने मस्टीश का अच्छे से प्रयोग कीजेगा क्योंकि non-volatile or volatile solution है उसमें थोड़ा अंतर होता है तो खुले दिमाग से paper जरूर सॉल्ट करें तीसरा question आता है define the following azotropic mixture isotonic solution and semi-permeable membrane isotonic solution की definition कौन बच्चा comment section में बताएगा जो भी बता हैंगा उसके comment को pin कर दी जाएगी बहुत छोटी से definition है या फिर मुझे ये बता दो कि isotonic solution में solute ज्यादा होता है या solvent ज्यादा होता है छोटा से आप लोगों से question है please comment section में इसका answer देना चोथा question आता है define vent of vector तो क्या होता है vent of vector ये भी आप लोगों को पता होना चाहिए तो ये थे कुछ 3 number के question 4 number के question जो कि इस बार पुछे जा सकते है मेरी according वो कुछ इस प्रकार से है पहला question आता है write 5 difference between solution having positive deviation and negative deviation दूसरा question write the difference between molecularity and order of reaction ठीक है क्या होती है molecularity और क्या होता है order of reaction त्रितिय पश्चन आता है आप लोगों के लिए write the difference between rate of reaction and rate constant दोनों के लिए specific symbols भी होते हैं तो आप लोग difference में symbol को भी denote कर सकते हैं कि rate of reaction का symbol ये है और rate constant का symbol ये है और चौथे पर मैं आप लोगों को बोलूँगा कि आप लोगों को कुछ numericals practice करना है morality पर, morality पर, osmotic pressure पर और जो पिछले साल में आए है वो पिछले साल के लिए मैं PDF release करता हूँ तो उसको पढ़ देना दिवाली तक मैं उसको release कर दूँगा तो पर्चेस करके पढ़ देना previous year पूरे practice हो जाएगे most important होते है वो भी question जो बच्चे आप लोग अगर किसी के reference से आयो चैनल पर तो आप लोगों को पता होगा किती important चीज़े मैं है डिसकस करता हूँ तो यह था आप लोगों के chemistry के पहले chapter के important question अगर पसंद आयो तो guys please video को like कीजे दोस्तों में share कीजे और अगर चाहो तो मुझे instagram पर follow कर सकते हो चाहो क्या करी लेना आगा अब मेरे पर followers बढ़ जाएगे thank you for watching this video मिलते है आप सभी से अगले वीडियो में